अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज की रेसिपी बहुत यूनिक है, बहुत मज़ेदार है और बहुत आसान है। घर में सबके प्याज टमाटर तो मौजूद होते ही हैं, तो आज हम बनाएंगे प्याज टमाटर की मदद से मज़ेदार सी एक कीमे की रेसिपी जो बच्चे भी खाएंगे और बड़े भी तारीफ़ करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं रेसिपी। आधा कप ऑयल लिया मैंने, इसको गरम कर लें। दो tablespoon ginger garlic paste, इसको हम सौते कर लेंगे दो मिनट के लिए। जब इसमें से अच्छी सी स्मेल आने लगेगी तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे हमारा keema. keema मैंने मशीन का लिया था, आप चाहें तो हाथ का भी ले सकते हैं। मेरे पास आधा किलो keema था। कीमे को मैंने धो लिया था और इसका पानी मैंने निकाल लिया था। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। इसको इस तरीके से ब्रेक कर लीजिए। अब इसमें ऐड करूँगी मैं दालचीनी का पीस एक से दो, और इसके अलावा ब्लैक पेपर सात से आठ, ग्रीन कार्डमम यानी छोटी इलायची पाँच से चार, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, नमक हस्बे ज़ायका, chilli powder one teaspoon, coriander powder two tablespoon. अब ये सब मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इसको तीन से चार मिनट के लिए हम पकाएंगे ताकि जो मसालों का कच्चापन है वो थोड़ा ख़त्म हो जाए। देखिए, और इस तरीके से साथ साथ मैं जो है ना इसको भून रही थी। अब देखिए ऑयल इसका ऊपर नज़र आने लगा है, मसाले हमारे भुन चुके हैं। तो अब मैंने इसमें डाले टमाटर तीन चॉप किए हुए। अब मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी ताकि ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। अब इसके बाद मैंने इसमें डाली स्लाइस की हुई चार अनियन यानी प्याज। प्याज डालने के बाद मैं इसको मिक्स कर लूँगी। इस तरीके से अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। कीमे में प्याज टमाटर अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। अब इसको मैंने पकाना है दस से पंद्रह मिनट के लिए दरमियानी आंच पे। ये देखिए keema हमारा जो है कुछ इस कंडीशन में आ चुका है। टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं और प्याज भी। अब सारा काम है इसको भूनने का, इसकी भुनाई करेंगे। ये देखिए keema हमारा भुन चुका है और ऑयल भी ऊपर नज़र आने लगा है तकरीबन। अब मैंने इसमें आधा कप पानी ऐड करना है ताकि थोड़ा जो keema है उसमें थोड़ी सी जो है एक स्मूथनेस आ जाए। तो बस हमने ये डाला और इसको थोड़ा भूना मैंने। ये देखिए, क्योंकि उस वक्त बिल्कुल ड्राई हो चुका था keema, जूसीनेस ख़त्म हो जाती है कीमे की अगर आप ज़्यादा भून लें तो। अब इसमें मैंने ग्रीन चिलीज़ ऐड की पाँच से छः, आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, ठीक है। तो आप चाहें तो दो भी डाल सकते हैं, तीन भी डाल सकते हैं, लेकिन ग्रीन चिलीज़ इसमें अच्छी लगती हैं तो मैंने इस तरह डाल दी थी और दस मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे दम पे रख दिया था। दस मिनट हो चुके थे तो चलें अपना keema चेक कर लेते हैं और keema हमारा बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इतनी औसम खुशबू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती, और ये बहुत टेस्टी बना है विदाउट एनी एक्स्ट्रा मसाले ना सब्ज़ी। एक सिंपल सी कीमे की डिश है जो बहुत मज़े की लगती है। मेहमान आ जाएं तो आप अर्जेंटली ये keema बना सकते हैं और ये बहुत मज़े का लगेगा। इसको तंदूरी रोटी, नान, चपाती किसी के भी साथ आप सर्व कर सकते हैं। बच्चों को भी पसंद आएगा और बड़े भी I hope तारीफ़ करे बगैर नहीं रहेंगे। तो चलें डिश आउट कर लेते हैं।
Keema मैंने अपना डिश आउट कर लिया था, उसको मैंने गार्निश किया क्यूकम्बर के स्लाइसेस के साथ और अनियन के स्लाइसेस के साथ। बहुत टेस्टी लगेगा, ज़रूर सर्व कीजिएगा। चाहे तो साइड में जो है आप योगर्ट भी सर्व कर सकते हैं। गार्निश कर लीजिए ग्रीन चिलीज़ के साथ। I hope आपको ज़रूर रेसिपी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।